हेलो एंड नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। उम्मीद करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। आज हम बात करेंगे अटल बिहारी वाजपेयी सरकार और मोदी सरकार के एजुकेशन पॉलिसीज़ के बारे में। अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार 1998 में आई थी। इस सरकार में सन 2000 ईस्वी में सर्व शिक्षा अभियान एक स्कीम लॉन्च किया गया, जिसमें छः वर्ष से लेकर चौदह वर्ष के सभी स्टूडेंट को फ्री एजुकेशन देने का प्लान था। इसका दूसरा सबसे बड़ा रीज़न था कि बच्चों को एजुकेट करना और स्कूल्स में जो ड्रॉप आउट रेट्स बहुत अधिक बढ़ चुका था उसको कंट्रोल करना है। यहीं इसकी सफलता की बात करें तो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा एक स्टेटमेंट रिलीज़ किया गया था 2012-13 में। उसमें यह कहा गया था कि पिछले साल के मुकाबले यानी 2012 के मुकाबले 2013 में स्कूल से ड्रॉप आउट रेट की संख्या काफ़ी कम हुई है। जो ड्रॉप आउट्स की संख्या 2012 में 80 लाख थी, वही ड्रॉप आउट्स की संख्या 2013 में घटकर 30 लाख तक कम हो गया है। इसका श्रेय SSA यानी सर्व शिक्षा अभियान को दिया गया था। SSA यानी सर्व शिक्षा अभियान अब तक का सबसे सक्सेसफुल इनिशिएटिव माना जाता है। वहीं बात करें हम मोदी गवर्नमेंट की, तो इस गवर्नमेंट ने 2014 में आते ही एक नारा दिया था, बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ, जिसका मेन फोकस था भारत में सेक्स रेशियो को बैलेंस करना और महिलाओं को एजुकेट करना। परंतु इस गवर्नमेंट का मेन फोकस हायर एजुकेशन पर रहा। इसमें कोई डाउट नहीं है कि मोदी गवर्नमेंट ने महिलाओं के लिए स्कूल्स में टॉयलेट की व्यवस्था, सैनिटरी पैड की व्यवस्था की है, परंतु इनकी शुरुआत से ही फोकस रहा है कि कैसे इंडिया की हायर एजुकेशन को वर्ल्ड लेवल तक पहुंचाया जाए। इसके लिए इस गवर्नमेंट रिपोर्ट की माने तो कहा जाता है कि पिछले सात से आठ सालों में मोदी गवर्नमेंट ने सात न्यू आई आई एम्स, छः नए आई आई टीज़ और दो नए new India Institute of Science Education and Research I I S E R S खोले गए हैं। और यह भी कहा गया है कि इनको वर्ल्ड लेवल के इंस्टीट्यूट के तर्ज पर डेवलप किया जाएगा। इन सब के अलावा मोदी सरकार में ऑनलाइन एजुकेशन को भी ज़्यादा फोकस किया गया है। सीबीएसई यानी Central Board of Secondary Education के द्वारा एक इनिशिएटिव की शुरुआत किया गया है, जिसमें जो भी डिसएडवांटेज्ड गर्ल स्टूडेंट हैं और अदर स्टूडेंट जो एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं या माइनॉरिटीज़ में हैं, उनके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसमें साइंस और मैथमेटिक्स के एजुकेशन पर स्पेशली फोकस किया गया है। दूसरा एक स्कीम लॉन्च किया गया है जिसका नाम प्रगति है, यानी providing assistance for girls advancement in technical education initiative है।
इस स्कीम में कहा गया है कि एक फैमिली जिनकी एनुअल इनकम छः लाख पर ईयर है या इससे कम है, वैसी हर एक फैमिली से एक गर्ल को सेलेक्ट किया जाएगा। इसके अलावा इसमें सेलेक्ट होने के लिए आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम क्वालिफाई करना होगा और इससे आप टेक्निकल एजुकेशन परस्यू कर सकते हैं। इसमें सबसे ख़ास बात यह है कि इसके लिए आपको तीस हज़ार रुपये का स्कॉलरशिप पर मंथ दिया जाएगा। वहीं बात करें तो इस गवर्नमेंट के द्वारा एक वेब पोर्टल लॉन्च किया गया है जो बेसिकली इंडियन प्रोफेसर्स के द्वारा ऑनलाइन कोर्स ऑफ़र किया जाता है, जिसका नाम स्वयं है, यानी study webs of active learning for young aspiring minds.
Through which students in remote parts of the country can benefit from lectures of the top teachers. The digital modes are cheaper, more easily accessible, interactive, and offer flexibility for people to learn at their own place. We need to bring more innovations in pedagogy, which can also help the students understand concepts much better. We need to adapt to the changing requirements of the market. All this can be developing a long-term visions for 15 years, a strategic plan for 7 years, and an action plan for 3 years.
सभी course free of cost provide किया कराई जाती है और यह भी गवर्नमेंट के द्वारा फंडेड पोर्टल है। यहाँ से आप कोई भी कोर्स करके इसका सर्टिफिकेट प्राप्त कर सकते हैं जो कि पूरे इंडिया में वैलिड है। वहीं बात करें कि आप यहाँ पर कौन-कौन से कोर्सेज कर सकते हैं, तो यहाँ पर आप स्कूलिंग से लेकर हायर एजुकेशन, प्रोफेशनल एजुकेशन सब तरह के कोर्सेज कर सकते हैं। यहाँ पे सभी प्रकार के courses free of cost available है। यह गवर्नमेंट के द्वारा काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव बताया जा रहा है। यह काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। इसके लिए जो ऑफलाइन कोर्सेस में इनरोल नहीं हो पाते हैं, ज़्यादातर गांव के बच्चे और लड़कियां होती हैं जो ऑफलाइन कोर्सेज में इनरोल नहीं हो पाती, उनके लिए ज़्यादा हेल्पफुल साबित होगा। लास्ट में हम बात करेंगे इंडिया की New education policy जो कि Modi govt से ही लॉन्च किया गया है। इसको अगर डिटेल में जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बताएं। अगर यह वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव और हेल्पफुल लगा है तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं दूसरे वीडियो में। धन्यवाद।